हाँ तो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे प्यारे बच्चों। और आज से आप लोग एक नए सफ़र की हम शुरुआत कर रहे हैं। तो क्या आप मुझे लाइव सुन पा रहे हैं? और थोड़ा सा देर हुआ इसके लिए क्षमा चाहते हैं। गलती से दूसरे क्लास को शेयर कर दिया गया था, ये क्लास अभी होने जल्दी से आप सभी लोग लाइव आ जाएँ और आज एक बहुत ही बढ़िया चीज़ हमारा होने वाला है। आ, देखो ये कैसे हो गया, ये वाला प्रो आ गया, ये है ना, बहुत ही बेहतरीन चीज़ होने वाला है। हाँ, जिसका नाम है बच्चों हिंदी वर्णिका, ठीक है ना। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्यारे बच्चों हिंदी में वर्णिका, और ये पहली क्लास होगी जो मैं नए छात्रों के लिए वर्ष 2024 के छात्रों के लिए मैं पढ़ा रहा हूँ। तो जल्दी से आप सभी लोग लाइव आ जाएं। और ये दही वाली मंगम्मा हमारा पहला चैप्टर है प्यारे बच्चों। संपूर्ण पाठ को आज हम लोग देखेंगे और अगली क्लास में हम लोग इसका objective और सब्जेक्टिव करने वाले हैं। तो जल्दी से आप अपने सभी दोस्तों में एक बार फटाफट से शेयर कर दें ताकि आपके सारे फ्रेंड्स इस क्लास को कर सके। जल्दी से प्यारे बच्चों, जितने भी दोस्त हैं सबके पास, ठीक है। बहुत ही बढ़िया चीज़ है वर्णिका, इतना अच्छा चीज़ है पढ़ने में। आ जाओ, आज का जो प्यारे बच्चों हमारा मोटिवेशन है यह है कि खुल जाएंगे सभी रास्ते, रुकावट से लड़ाई तो सही है ना, ला, रुकावट से लड़ तो सही, होगा साहिल पर तू जिद पर अड़ तो सही। यानी अगर आप मेहनत करने वाले छात्र हैं और अगर आप मेहनत कर सकते हैं प्यारे बच्चों, सफलता एक दिन अवश्य मिलेगी। पहले ये बताओ जल्दी से कि हिंदी में आपका लक्ष्य कितने नंबर का आपने रखा है। हिंदी में आपका लक्ष्य होना चाहिए एक सौ बटा एक सौ। कितना होना चाहिए बच्चों बताओ जल्दी से। हिंदी का आपका लक्ष्य कितना होना चाहिए? एक सौ बटा एक सौ। यदि आपका लक्ष्य एक सौ बटा एक सौ है तभी आप दो चार पाँच नंबर आगे पीछे कर सकते हैं। खूब शेयर कीजिए दोस्तों में, क्योंकि हिंदी अरे बच्चों हिंदी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। सभी दोस्तों में खूब शेयर कीजिए और इस क्लास को आप लोग स्टार्ट होने से पहले लाइक कर लीजिए। प्यारे बच्चों बहुत सारे लोग, बहुत हम देखते हैं बच्चे सिर्फ मैथ्स में ध्यान देते हैं, बच्चे सिर्फ साइंस में ध्यान देते हैं, पर असली प्यारे बच्चों जो नंबर है वो हिंदी और संस्कृत से आता है। तो प्यारे बच्चों <clears throat> पहले ये बताओ कि हिंदी और संस्कृत को हम कौन सा सब्जेक्ट कहते हैं? तो आप बोलो गुरुजी हिंदी और संस्कृत को स्कोरिंग सब्जेक्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है बताओ? स्कोरिंग सब्जेक्ट कहा जाता है, स्कोरिंग, क्योंकि आप हिंदी और संस्कृत में है ना नंबर ला सकते हो। शिवम पंडित जो टॉपर हुआ था, मैंने उससे पूछा शिवम ये बताओ कैसे आपने, मतलब नहीं पलक का मैंने बोला था, पलक पलक का हिंदी और संस्कृत में मैंने देखा था लगभग 98 से भी प्लस नंबर था दोनों विषय में, ठीक है ना। तो इसका अर्थ ये होता है कि हिंदी और संस्कृत एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है बच्चों। क्या है? स्कोरिंग सब्जेक्ट है। ये बताओ हिंदी में कितने बुक्स हमें पढ़ने होते हैं? दो बुक पढ़ने होते हैं ना। कितने बुक पढ़ने होते हैं बताओ? दो बुक। सबसे पहला बुक है बच्चों जिसका नाम है हमारा, सबसे पहला बुक है <clears throat> जिसका नाम क्या है? गोधूली।
पहला बुक है बच्चों जिसका नाम है गोधोली और दूसरा बुक है जिसका नाम है बच्चों वर्णिका। क्या नाम है? दूसरे बुक का नाम क्या है? दूसरे बुक का नाम है बच्चों वर्णिका। क्या नाम है? वर्णिका। तो हम लोग जो आज पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं, हम लोग जो आज पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं, इस बुक का नाम है बच्चों वर्णिका। चैप्टर्स की बात करें बच्चों तो टोटल हमें गोधोली बुक में कितने चैप्टर्स पढ़ने हैं? टोटल हमें चौबीस चैप्टर पढ़ने हैं। गोधोली बुक में हमें चौबीस चैप्टर पढ़ने हैं और वर्णिका बुक में हमें बच्चों ओनली पाँच चैप्टर पढ़ने हैं। अब आपके मन में सवाल आता होगा, गुरुजी पाँच चैप्टर से कितने क्वेश्चंस हो जाते हैं? तो बच्चों लगभग अगर आप देखोगे तो पूरे बुक में जो हमारा एग्जाम होता है लगभग 45 क्वेश्चन बुक से होते हैं, 45 क्वेश्चन। इनमें से लगभग अगर हम देखें तो 15 से है ना 15 क्वेश्चन लगभग यहाँ से होते हैं। 15 क्वेश्चन अगर हम बात करते हैं तो हमारे दूसरे वाले सेक्शन से यानी वर्णिका सेक्शन से 15 objective क्वेश्चन होते हैं और पाँच चैप्टर होते हैं। तो हर चैप्टर से कितने objective होते हैं बताओ? हर चैप्टर से लगभग तीन objective होते हैं। हर चैप्टर से लगभग तीन objective होते हैं। और पूरे बुक से बच्चों दो अंक के प्रश्न कितने आते हैं? तो पूरे बुक से अगर आप देखेंगे तो दो अंक के प्रश्न प्यारे बच्चों पाँच होते हैं। पाँच बनाने, दस होते हैं, दस में से पाँच बनाने। और आपको जानकर हैरानी होगी, आपको जानकर हैरानी होगी कि लगभग प्यारे बच्चों पाँच में से तीन या चार क्वेश्चन यहाँ से होते हैं। तीन या चार क्वेश्चन आपको वर्णिका से होता है। तीन या चार क्वेश्चन कहाँ से होता है बोलो? वर्णिका से। तीन या चार क्वेश्चन वर्णिका से होता है, ठीक है ना? तीन या चार क्वेश्चन, ठीक है, तीन या चार क्वेश्चन वर्णिका से होता है। तो बहुत आसान है वर्णिका बच्चों, बहुत बढ़िया है, ठीक है ना। अगर आप मैट्रिक में टॉपर बनना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपका ड्रीम 450 प्लस हो, तो प्यारे बच्चों ये बताओ ड्रीम 450 प्लस कैसे होगा? कैसे होगा ड्रीम 450 प्लस कैसे होगा? क्या एक सब्जेक्ट पढ़ने से होगा? एक सब्जेक्ट पढ़ने से होगा या सभी सब्जेक्ट बताओ? क्या सिर्फ मैथ्स पढ़ने से या Science पढ़ने से होगा? एक या ऑल बच्चों, है ना? तो आपका उत्तर होगा ठीक है ना, एक या ऑन, सॉरी ऑल। तो प्यारे बच्चों ऑल है ना, ऑल पढ़ने से आप टॉपर बन सकते, एक पढ़ने से नहीं हो सकते, ऑल पढ़ना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों सर पहले बुक खत्म करो, चलिए बहुत बढ़िया। तो प्यारे बच्चों एक बात जल्दी से बताओ कि कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने इस चैप्टर को पहले पढ़ा है? जल्दी हाथ उठाओ। आज जो चैप्टर होने वाला है, सबसे पहला चैप्टर बच्चों, वर्णिका बुक का पहला चैप्टर क्या है? नाम है बच्चों दही वाली मंगम्मा। क्या नाम है? दही वाली मंगम्मा।
ठीक है? दही वाली मंगम्मा जो हमारा, दही वाली मंगम्मा जो हमारा बच्चों चैप्टर है, यह जो चैप्टर है इसके लेखक कौन है? जल्दी बताओ। दही वाली मंगम्मा चैप्टर के लेखक कौन है? तो श्रीनिवास इसके लेखक हैं। श्रीनिवास का पूरा नाम क्या है बच्चों? तो श्रीनिवास का पूरा नाम है मास्ती वेंकटेश अयंगार, है ना? मास्ती वेंकटेश अयंगार इसका पूरा नाम है बच्चों, ठीक है? अगर मैं आपसे ये पूछूं, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि क्या होगा, नहीं होगा, हटा दो ना, कोई दिक्कत नहीं है, है ना? तो <clears throat> प्यारे बच्चों, मास्ती वेंकटेश अयंगार पूरा नाम है। यह बच्चों किस भाषा की कहानी है बताओ? दही वाली मंगम्मा किस भाषा की कहानी है? तो बच्चों अगर आपने रिकॉर्डेड वीडियो देखी होगी तो उसमें लगभग पाँच लाख लगभग व्यूज आने वाले हैं। तो यह बच्चों कन्नड़ भाषा की कहानी है, लेकिन हम लोग पढ़ रहे हैं हिंदी में, हम लोग पढ़ रहे हैं बच्चों हिंदी में। तो इसका हिंदी अनुवाद किसने किया है बताओ? इसका हिंदी अनुवाद किसने किया है? तो हिंदी अनुवाद करने वाले हैं बी आर नारायण। तो बच्चों इसका हिंदी अनुवाद किया था बी आर नारायण ने। अगर आपसे ये पूछा जाए कि बच्चों बी आर नारायण, हाँ, बी आर नारायण ने इसका हिंदी अनुवाद किया था। श्रीनिवास का पूरा नाम आपने बताया था कि श्रीनिवास का पूरा नाम है मास्ती वेंकटेश अयंगार। इनका जन्म कोई बता सकते हैं? कोई ऐसा बच्चा है जो इसका जन्म बता सकता है? बच्चों जन्म इनका हुआ था 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में, 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में, याद रहेगा, 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में, ठीक है। बच्चों इनका जन्म हुआ था कर्नाटक के कोलार जिले में। कहाँ हुआ था? कर्नाटक के कोलार जिले में इनका जन्म हुआ था। ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। हो जाएगा, बताओ, रुक जाओ पहले यहाँ सर माइक अच्छे से लगाइए। हेलो हेलो, साउंड नहीं आ रहा है? हेलो, साउंड चेक कीजिए। हाँ, 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म हुआ था, 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में, ठीक है, आ गया। चलो जी, है ना। तो प्यारे बच्चों जो हम लोग पढ़ रहे हैं, आइए, जो हम लोग पढ़ रहे हैं इसका नाम है, ये पेज ठीक है, और ठीक है ना पेज का, फिर दूसरा लेना है। चलिए, यस, निवास, क्या नाम है? श्री निवास, है ना, श्री निवास इनका नाम है और इसका पूरा नाम है मास्ती वेंकटेश अयंगार। पूरा नाम क्या है बच्चों? हाँ, पूरा नाम क्या है? मास्ती वेंकटेश, मास्ती वेंक वेंकटेश, वेंकटेश अयंगार, है ना, मास्ती वेंकटेश अयंगार इनका पूरा नाम है। बच्चों ये बताओ कि इनका जन्म कब हुआ था, जल्दी से। इनका जन्म हो गया, ठीक।
आ जाओ, इनका जन्म बताओ। इनका जन्म प्यारे बच्चों <clears throat> छः है ना, इनका जन्म कब हुआ था? तो 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में, 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। दूसरी बात है बच्चों कि इसका, इसका अनुवादन किसने किया था? इसका अनुवादन किसने किया था? तो बच्चों अनुवादन करने वाले थे बी आर नारायण। कौन थे? तो B R Narayan, B R Narayan ने इसका अनुवादन किया था। बी आर नारायण ने इसका अनुवादन किया था, ध्यान से देखो, ठीक है, बी आर नारायण ने इसका अनुवादन किया था, ठीक है बच्चों। हाँ, बी आर नारायण ने इसका अनुवादन किया था। मेरे बच्चों इनका अगर जाना जाए आपको कि जन्म कहाँ हुआ था, तो कर्नाटक के कोलार में। कहाँ हुआ था? कर्नाटक के कोलार में जन्म हुआ था। कर्नाटक के कोलार में, कर्नाटक के कोलार में। आपको कोलार में आपको कोई भी चीज़ बच्चों घर पे याद नहीं करना है, हर चीज़ आपको यहाँ पर याद हो जाएगा। कर्नाटक के कोलार में इनका जन्म हुआ था। बढ़ जाए आगे, अब बढ़े बच्चों, बताओ आगे बढ़े। इस कहानी में कितने मुख्य कैरेक्टर हैं बताओ? इस कहानी में मेन कैरेक्टर कितने हैं? एक है बच्चों, एक है, हाँ सबसे मेन कैरेक्टर एक है, ध्यान देना, एक है बच्चों सबसे मेन कैरेक्टर है ना, इनका नाम है बच्चों मंगम्मा। क्या नाम है? मगम्मा इसका नाम है। इसके बाद और कौन से कैरेक्टर हैं बताओ? गुरुजी गोधोली कब पढ़ाओगे? सब एक ही दिन पढ़ा दें? बोलो आज ही पढ़ा दें। आप थोड़ा सा शांत तो रहो, हल्का शांत रहो बच्चा। दूसरा है बच्चों इसकी बहू। दूसरा कौन है? इसकी बहू। इसकी बहू का नाम बताओ क्या है? <clears throat> इसकी बहू का नाम क्या है? नजम्मा बच्चों, इसकी बहू का नाम है नजम्मा। और उसके बाद है बच्चों इसके बेटे। इसके बेटे का कोई नाम नहीं दिया गया है, ये इसका बेटा है, इसका कोई नाम नहीं दिया गया है, ये इसका बेटा है। और बच्चों ये इसका पोता है, है ना, ये क्या है? इसका पोता, ये इसका बच्चों पोता है। उसके बाद में एक और कैरेक्टर है इसमें, एक और कैरेक्टर है, एक कैरेक्टर बच्चों जुआरी कैरेक्टर है, उसका नाम क्या है बताओ? एक कैरेक्टर और है <clears throat> जिसका नाम है बच्चों रंगम्पा, है ना, रगम्पा इसका नाम है। एक और कैरेक्टर है बच्चों, एक कैरेक्टर है जिसका नाम माजी। कौन है? माजी, है ना, एक है माजी, एक कैरेक्टर है माजी, माजी। ये टोटल प्यारे बच्चों इतने कैरेक्टर्स हैं इस कहानी में। टोटल कैरेक्टर, हंसो मत वे <laughs> हंस रहा है, ठीक है। टोटल प्यारे बच्चों इस कहानी में इतने कैरेक्टर हैं। अब कहानी शुरू किया जाए अगर आपकी अनुमति हो। यस गुरुजी। <clears throat> अगर देखा जाए बच्चों तो मगम्मा एक विधवा औरत है। मगम्मा क्या है? विधवा औरत है। इनके, इसके जो पति हैं वो साथ में नहीं हैं। मगम्मा बच्चों क्या बेचती है बताओ? मगम्मा क्या बेचती है? तो मगम्मा का काम है बच्चों दही बेचना। मगम्मा का काम क्या है? दही बेचना। मगम्मा के पति अब इस दुनिया में नहीं है, इसलिए मगम्मा दही बेचती है। एग्जाम में पूछा जाएगा मगम्मा क्या बेचती है, आंसर मारना दही। मगम्मा बच्चों दही बेचने कहाँ जाती है? तो कहना बच्चों बेंगलोर, है ना।
बेंगलोर, है ना, बेंगलोर। तो बच्चों बेंगलोर दही बेचने जाती है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि मगम्मा के गांव का नाम क्या है, है ना, तो मगम्मा का गांव जो है बच्चों वो आप है ना कह सकते हो कि मगम्मा के गांव का जो नाम है वो बच्चों वेंकटपुर है। मगम्मा के गांव का अगर आपसे नाम पूछा जाए तो कहना बच्चों वेंकटपुर। क्या नाम है? वेंकट, है ना, वेंकटपुर बच्चों। मगम्मा के जो गांव का नाम है वो वेंकटपुर है, वेंकटपुर उसका गांव का नाम है। अगर आपसे पूछा जाए कि मगम्मा का गांव, मगम्मा का गांव किसके पास है, तो बच्चों मगम्मा का गांव अवलूरू के पास है। किसके पास है? अवलूर के पास। किसके पास है? एक है ना, एक जगह का नाम है बच्चों अवलूर। क्या नाम है? अवलूर एक जगह का नाम है, उसी के पास बच्चों मगम्मा के गांव है। अवलूर के पास मगम्मा का गांव है, गांव है ना, और गांव का नाम क्या है? वेंकटपुर बच्चों। क्या नाम है? वेंकटपुर। अपने सभी दोस्तों में एक बार आप शेयर कर देना बच्चों, जितने भी फ्रेंड्स हैं, एक भी अगर क्वेश्चन छूट जाए वर्णिका बुक से, एक भी क्वेश्चन छूट जाए तो समझो गुरुजी का पढ़ाना बेकार है। इसलिए आप पहले सभी दोस्तों में एक बार जल्दी से दम लगाकर शेयर कर दें। जितने भी फ्रेंड्स हैं सबके पास प्यारे बच्चों, power of Disha online classes, हर बच्चा बिहार का हर बच्चा पढ़ना चाहिए वर्णिका, ठीक है। तो वेंकटपुर गांव का नाम है। <clears throat> बच्चों मगम्मा दही बेचने के लिए कहाँ जाती है? बेंगलोर जाती है। मगम्मा के गांव का नाम क्या है? गांव का नाम वेंकटपुर है। वेंकटपुर कहाँ है? तो बच्चों अवलूरू के पास है, है ना। अब कहानी को आगे बढ़ाया जाए, बोलो आगे बढ़ाया जाए। चलिए, आपने अक्सर गांव में देखा होगा बच्चों कि सास और बहू में मतलब लड़ाई होती रहती है छोटी छोटी बात को लेकर। तो एक बार की बात है, <clears throat> इसकी जो बहू है जिसका नाम नजम्मा है, ध्यान से सुनना, बहू का नाम क्या है? नजम्मा। इन्होंने अपने बेटे को पीटा बच्चों, यानी होता है ना कि बच्चा शरारती होता है, नटखटी होता है, कुछ गलती करता है तो पीटा उसने। तो मगम्मा ने मगम्मा ने अपनी बहू से कहा, क्यों री राक्षसी बेटे को क्यों पीट रही है? एग्जाम में पूछा जाएगा, क्यों री राक्षसी बेटे को क्यों पीट रही है या बच्चे को क्यों पीट रही है, ऐसा किसने कहा? ऐसा मगम्मा ने कहा। किससे कहा? नजम्मा से कहा। और आप समझते हैं कि नए समय की जो बहुएं होती हैं वो सास को कहाँ मानती हैं। तो उन्होंने क्या किया, अपनी बहू पर ही वो उलझ गई। क्यों नहीं मारे हम, मेरा बेटा है, उस ना हम उसको पैदा किए हैं, हम उसको उठा के पटक दें, उठा के मार दें। जब हम प्यार करते हैं तब तो आप कुछ नहीं बोलते हैं, और अभी हम थोड़ा सा इसको मार दिए तो आप इसमें हक जताने लगे। तो माँ तो है ना, तो मगम्मा ने कहा अच्छा रुको, बेटे को आने दो, यानी तुम्हारे पति को आने दो, तब मैं उसको बताता हूँ। और उसके पति जब आए, यानी मगम्मा का बेटा जब आया, तो मगम्मा ने कहा देखो भाई, तुम्हारी जो पत्नी है वो वो तुम्हारे बेटे को मार रही थी, तो मैंने उसे कहा इस छोटे से बच्चे को क्यों पीटती है, तो मुझे ही चार बात सुना दी।
<laughs> तो तुम इसको संभाल लो अपनी पत्नी को। तो बेटे ने क्या कहा पता है? बेटे ने क्या कहा पता है? बेटे ने कहा, मुझे तुम लोगों का झगड़ा समझ में नहीं आता है। मुझे तुम लोगों का झगड़ा समझ में नहीं आता है। तो मंगम्मा ने कहा, क्या मेरी गलती है इसमें? नहीं समझ में आता, तुम्हारी बहू की गलती है। तो क्या मैं अलग हो जाऊँ? तो क्या मैं अलग हो जाऊँ तुमसे? तो बेटे ने क्या कहा पता है आपको? बेटे ने कहा, तुम्हारी इच्छा, अगर तुम्हें लगता है कि तुम अलग हो जाओ तो तुम अलग हो सकती हो। ठीक है ना? तो प्यारे बच्चों तो मंगम्मा ने कहा, आज ही दोपहर से, आज ही दोपहर से मैं अलग हो जाऊँगी। अब बच्चों, मंगम्मा क्या हो गई बताओ? मंगम्मा क्या हो गई? जल्दी बताओ, तेज़ी से कमेंट बॉक्स में, मंगम्मा क्या हो गई? कमेंट बॉक्स में लिख दो, ठीक है? तो बच्चों, मंगम्मा इस लड़ाई को लेकर क्या में पूछा जाएगा, क्यों री राक्षसी, क्यों री राक्षसी बच्चे को क्यों पीटती है? क्यों री राक्षसी बच्चे को क्यों पीटती है, ऐसा किसने कहा? बच्चे को क्यों पीटती है, ऐसा किसने कहा? तो बच्चों, क्यों री राक्षसी बच्चे को क्यों पीटती है, ऐसा कहा था किसने? तो मंगम्मा ने कहा था, मंगम्मा ने कहा था। और बच्चों, मंगम्मा अब क्या हो गई? अलग हो गई। मंगम्मा क्या हो गई? अलग हो गई। एग्ज़ाम में पूछा जाएगा कि बच्चों, मंगम्मा कब से अलग हुई थी? कब से, कब से अलग होने की बात कही? तो मंगम्मा ने बच्चों दोपहर से, आज दोपहर से। पूछा जाएगा कल दोपहर से, परसों दोपहर से, नहीं, आज दोपहर से ही मंगम्मा अलग होने की बात कही। अब बच्चों मंगम्मा हो गई अलग। और मंगम्मा जाती थी दही बेचने के लिए, आप लोगों को याद होगा, बेंगलोर शहर जाती थी दही बेचने के लिए। कहाँ जाती थी? बेंगलोर जाती थी। तो मंगम्मा बच्चों वहां जब दही बेचने जाती थी तो ये जो लेखिका है जिसका नाम है श्रीनिवास, तो उसके घर जाती थी दही बेचने के लिए। तो ये सारा कहानी जा करके उसे सुनाती थी कि माँ जी आज मेरे साथ ऐसा हुआ, माँ जी आज मेरी बहू, मना आज हम अपने बहू से अपने अपने बेटे से अलग हो गए, ठीक है। तो ये बच्चों सारा कहानी किसे सुनाती थी बताओ? ये सारा कहानी किसे सुनाती थी जल्दी बताओ। ये पूरी कहानी किसे सुनाती थी कमेंट बॉक्स में बताना। ये पूरी कहानी बच्चों, ये पूरी कहानी जो है, ये पूरी कहानी माँ जी को सुनाती थी। एक बुढ़िया है ना, माँ जी को ये पूरी कहानी सुनाती थी। ऐसा लगता है कहानी को पढ़ के कि श्रीनिवास जी जो हैं वही माँ जी हैं। उनके पास पूरी कहानी सुनाती थी कि आज मेरे बेटी ने, है ना, मेरे बेटे ने मेरे साथ ऐसा किया। अब प्यारे बच्चों क्या हुआ, अब क्या हुआ कि मंगम्मा अलग रहने लगी और वो दही बेचने लगी। मंगम्मा के पास बच्चों कुछ पैसे थे, मंगम्मा के पास क्या थे बताओ? मंगम्मा के पास जब कोई भी दही बेचेगा तो कुछ ना कुछ तो पैसा होगा ना, तो मंगम्मा के पास कुछ पैसे थे, ठीक है। तो मंगम्मा बच्चों जब दही बेचने जाती थी, मंगम्मा जब दही बेचने जाती थी तो रास्ते में बच्चों एक कुआँ आता था। किसी बच्चे को याद है बताओ उस कुएँ का नाम क्या था? बच्चों रास्ते में एक कुआँ आता था, बताओ रास्ते में एक कुआँ आता था, उस कुएँ का नाम था अमराई का कुआँ। क्या नाम था बच्चों? अमराई का कुआँ। रास्ते में एक कुआँ आता था <clears throat> जिसका नाम है अमराई का कुआँ। बच्चों अमराई के कुएँ के पास, अमराई के कुएँ के पास मंगम्मा को एक दिन, मंगम्मा को एक दिन ये व्यक्ति मिला, है ना। अमराई के कुएँ के पास मंगम्मा को एक दिन ये व्यक्ति मिला। पहचानो इस व्यक्ति को क्या नाम है। यह व्यक्ति मिला बच्चों, है ना, यह व्यक्ति मिला और इसका नाम था बच्चों रगम्पा। क्या नाम था? रगम्पा इसका नाम था। और ये व्यक्ति बच्चों गांव में जुआ खेलता था। गांव में ये व्यक्ति जुआ खेलता था, है ना, जुआ खेलता था, नहीं होता जुआ खेलना ताश वाला, ये व्यक्ति जुआ खेलता था। ये व्यक्ति मिला और इसने मंगम्मा से कहा कि मंगम्मा मैंने सुना है तुम्हारे पास बहुत पैसे हैं, तो मुझे कुछ पैसे कर्ज दे दो, मुझे कुछ पैसे कर्ज दे दो। तो बच्चों एग्जाम में पूछा जाएगा कि मंगम्मा के गांव का जुआरी व्यक्ति कौन था? मंगम्मा के गांव का जुआरी व्यक्ति कौन था? तो आंसर कहना रगम्पा। कौन था? रगम्पा। एग्जाम में पूछा जाएगा कि मंगम्मा से कर्ज कौन चाहता था, कर्ज कौन चाहता था? तो रगम्पा इससे कर्ज चाहता था। बच्चों बात करने के लिए कोई बहाना चाहिए, तो रगम्पा ने अमराई के कुएँ के पास मंगम्मा से चूना मांगा था। क्या मांगा था? चूना। एग्जाम में पूछा जाएगा कि रगम्पा ने मंगम्मा से पहले क्या मांगा था, यानी अमराई के कुएँ के पास क्या मांगा था। ऑप्शन ए में रहेगा सुपारी, ऑप्शन बी में रहेगा पान, ऑप्शन सी में रहेगा चूना। तो बच्चों सबसे पहले उन्होंने बात करने के लिए मंगम्मा से क्या मांगा था? तो मंगम्मा से चूना मांगा था। क्या मांगा था? चूना मांगा था कि मंगम्मा चूना है तुम्हारे पास, मतलब खैनी खा रहा होगा। हाँ चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में जब इन्होंने कहा मेरे पास पैसे कहाँ हैं, इन्होंने क्या कहा? इन्होंने बच्चों देखो जब जब आपको पैसा नहीं देना होता है तो आप क्या कहते हैं? इन्होंने कहा मेरे पास पैसे नहीं हैं, ठीक है। और फिर दूसरे दिन बच्चों, फिर दूसरे दिन क्या हुआ, जब मंगम्मा दही बेचकर बेंगलोर से वापस आ रही थी तो दूसरे दिन मंगम्मा का हाथ पकड़ लिया। किसने? मंगम्मा का हाथ पकड़ लिया। किसने बताओ? मंगम्मा का हाथ पकड़ लिया किसने? तो बच्चों रगम्पा ने। रगम्पा ने मंगम्मा का हाथ पकड़ लिया बच्चों। क्या कर लिया? हाथ पकड़ लिया जोर से, है ना, हाथ पकड़ करके बैठा लिया।
और मंगम्मा कहती है, माँ जी को कहानी सुनाते हुए मंगम्मा कहती है कि यदि यदि मैं उस, यदि मैं नहीं बैठती तो ऐसा लग रहा था जैसे जैसे रगम्पा मुझे जबरदस्ती बैठा लेता, जबरदस्ती बैठा लेता। और माँ है ना, और मंगम्मा ये भी कहती है कि इतने हक से तो मेरे पति ने भी कभी हाथ नहीं पकड़ा था। क्या कहती है कि इतने हक से तो मेरे पति ने भी कभी मेरा हाथ नहीं पकड़ा था और रगम्पा ने मेरा हाथ पकड़ लिया। इसलिए बच्चों एग्जाम में क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि, कि मंगम्मा से कौन विवाह करना चाहता था, मंगम्मा से कौन विवाह करना चाहता था। ऐसा बच्चों, ऐसा तो कहीं बुक में नहीं लिखा है, लेकिन objective क्वेश्चन बनते हैं कि मंगम्मा से कौन विवाह करना चाहता था, तो आंसर है बच्चों रगम्पा, है ना। रगम्पा इसे विवाह करना चाहता था, ऐसा प्रतीत होता है बच्चों, ये सही बात नहीं है, ये लिखा नहीं है कि शादी करना चाहता था, लेकिन हाँ उसने हाथ पकड़ लिया था एक दिन, आओ बैठो मेरे पास, ठीक है। और सोचो बच्चों, एक बुढ़िया है जिसका पति पहले दुनिया से कट निकला है और उस बुढ़िया का हाथ पकड़ के कोई बैठा लेता है, ठीक है। मंगम्मा खुद कहती है, मंगम्मा खुद कहती है कि कोई दूसरी औरत होती तो शायद वो उसके साथ चली जाती। <laughs> ध्यान से सुनना, मंगम्मा खुद कहती है कि कोई दूसरी औरत होती तो उसके साथ चले जाती। माँ जी, माँ जी को सुनाती है कहानी, है ना, माँ जी वो चले जा, है ना, चली जाती, लेकिन मैं, मैं अपना पति धर्म निभा रही थी और मैं नहीं गई, मैं उसके साथ नहीं गई बच्चों, ठीक है। तो यह बात याद रखना, ठीक है। तो रगम्पा के साथ ये दो चीज हुआ कि पहली बात कि वह उससे पैसा चाहता था, उन्होंने कहा मेरे पास पैसे नहीं हैं। तब उन्होंने क्या बोला, रगम्पा ने बोला तुम पैसे गार गार के रखती है, मुझे पता है, तुम्हारा बहू और बेटे के साथ लड़ाई हो गया है ये भी मुझे पता है, तो तुम दही बेच के इतना पैसा करती क्या है। अब तुम ना तो अपनी बहू को कान का देती है, ना तो अपना बहू का नाक का बना के देती है, ना तो अपने बहू को साड़ी देती है, तो तुम पैसा करती क्या है। तो बोले मेरे पास पैसा नहीं है, ठीक है ना। चलो बच्चों, अब क्या हुआ कि जब मंगम्मा अपनी बहू से अलग हो गई, आगे बढ़े, यहां तक समझ गए, बोलो हाँ या ना। तो क्या, क्या मंगम्मा उसको पैसा दी, क्या मंगम्मा उसको पैसा दी, यस और नो? तो नो बच्चों, मंगम्मा ने उसे पैसा नहीं दी। क्या मंगम्मा ने रगम्पा से शादी किया, क्या मंगम्मा ने रगम्पा से शादी किया? तो नो, ना तो उन्होंने शादी किया, ना तो उन्हें पैसा दिया। अब एक बार की घटना सुना रहा हूं, आगे बढ़ता हूं। जब मंगम्मा माँ जी के पास बेंगलुरु रोज अपने गांव से माथा में दही लेके, दही लेबा हो, दही लेबा हो करके दही बेचने जाती थी, तो क्या होता था सुनो, जब दही बेचने जाती थी तो एक बार उन्होंने, <clears throat> देखो जब आपके पास कुछ पैसे होते हैं ना तो आपके भी शौक हो जाते हैं, तो उन्होंने माँ जी को एक ब्लाउज पहनते हुए देखा बच्चों, मखमल का था वो। किसका था? मखमल का ब्लाउज था। किस कपड़े का था? तो माँ जी किस कपड़े का ब्लाउज पहनती थी? तो माँ जी बच्चों किस कपड़े का ब्लाउज पहनती थी? तो माँ जी जो थी वो मखमल के कपड़े के ना, मखमल मखमल के कपड़े की ब्लाउज पहनती थी। तो उन्होंने माँ जी को देखा तो उन्होंने पूछा कि माँ आप जो मखमल के कपड़े की ब्लाउज पहनती हैं ये कितने रुपए का आता है? तो उन्होंने कहा सात से आठ रुपए गज का। कितने? सात से आठ रुपए गज का। कितना बच्चों? सात से आठ रुपए के गज का। तो फिर मंगम्मा ने भी अपना एक ब्लाउज बनवाया बच्चों, है ना, अपना एक ब्लाउज बनवाया। क्या बनाया? ब्लाउज, है ना। तो मंगम्मा की अगर पूछा जाए कि मंगम्मा ने किस कपड़े का ब्लाउज बनाया था, तो मंगम्मा ने बच्चों मखमल के कपड़े की ब्लाउज बनाई थी, जिसकी कीमत कितनी थी बच्चों? उन्होंने आठ रुपये का बनाया था, तो कीमत उसकी आठ रुपये थी। और अब वो मंगम्मा वो जो मखमल की ब्लाउज पहनकर दही बेचने जाती थी तो सबकी निगाहें मंगम्मा पर होती थी, चाहे माँ जी हो चाहे, है ना। अब बहू से तो ये अलग हो चुकी है, पता है ना आपको, बहू से अलग हो चुकी है ना। तो बहू भी सुनाती थी अब बुढ़ारी में इसको मखमल का ब्लाउज शोभ रहा है। <laughs> हमको तो कभी दी नहीं खरीद के, अपना बुढ़ारी में ब्लाउज पहन रही है मखमल का, ठीक है। तो बहुत सारे लोग इसको ताना देने लगे, है ना। इसमें एक वाक्य आता है इस कहानी में, एक लड़का था बच्चों, बेंगलुरु में ही एक लड़का था, वो अपना टाई पहन के था। क्या पहन के था? टाई पहन के था, ठीक है। तो उन्होंने मंगम्मा को बोला ये बुढ़ारी में मखमल का ब्लाउज काहे पहनते हैं? तो उन्होंने बोला तुम गला में फंदा काहे पहना है? <laughs> उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा <clears throat> आपने गला में फना, तुम गले में फंदा क्यों पहने हो, ठीक है। इस बात का बच्चों इस, इसमें वाक्य आता है, ठीक है। आगे बच्चों, है ना, एक चीज यहाँ पर और रह गया है, मैं इसकी चर्चा करता हूँ। जहां पर बच्चों मंगम्मा ने ये बोला था, जहां पर मंगम्मा ने ये बोला था क्यों री राक्षसी, क्यों री राक्षसी बेटे को आ, बच्चे को क्यों पीटती है, वहीं पर उसकी बहू ने एक शब्द बोला था बच्चों, याद रखने है ना, एक वाक्य बोला था कि लड़का कुछ उधम मचाए तो क्या मचाए तो उसे मना करने का हक मुझे नहीं है। एग्जाम में ये पूछा जाएगा, लड़का लड़का कुछ उधम मचाए, उधम मतलब शोरगुल मचाए तो उसे मना करने का हक मुझे नहीं है, ऐसा किसने कहा था बोलो। एग्जाम में पूछा जाता है, लड़का कुछ उधम मचाए तो उसे मना करने का हक मुझे नहीं है, ऐसा किसने कहा था? जल्दी बोलो, ऐसा किसने कहा था कि लड़का कुछ उधम मचाए, लड़का कुछ उधम मचाए, उधम मचाए, उधम मचाए तो उसे मना करने का हक मुझे नहीं है, तो उसे मना करने का हक, उसे मना करने का हक, मना करने का हक मुझे नहीं है, ऐसा किसने कहा था? तो बच्चों ऐसा कहा था नजम्मा ने, ऐसा कहा था नजम्मा ने।
ऐसा कहा था नजम्मा ने। बच्चों, अपने सभी दोस्तों में इस क्लास को शेयर कीजिए। मैं आप लोगों से यही कहता हूँ ताकि हर बच्चा पढ़ सके, जो हिंदी है हर बच्चा पढ़ सके और बेहतर नंबर ला सके। अपने सभी दोस्तों में शेयर करें, जितने भी फ्रेंड्स हैं आपके सभी में शेयर करें। यस सर। <clears throat> चलो आगे बढ़ जाएं बच्चों, चलिए। हाँ, मखमल की ब्लाउज, हाँ तो हाँ ध्यान से सुनना। तो उसकी बहू उसे ताना मारती थी, यहाँ तक कहानी समझ गए है ना। उसकी बहू बच्चों बहुत ताना मारती थी अपनी सास को कि अभी बुढ़ारी में मखमल का ब्लाउज पहनती है, ठीक है। तो जब नया नया शादी होता है, आपने सुना होगा, जब नया नया शादी होता है तो लड़के के तरफ से लड़की को दिया जाता है। क्या क्या दिया जाता है बताओ जल्दी, क्या क्या दिया जाता है? कान का, नाक का, पैर का, हाथ का, गले का। तो वही नजम्मा ने कहा कि क्या तुम्हें मैंने कर्णफूल, कर्णफूल, झुमकी, कढ़े, कान की जंजीर, ये सब चीज़ नहीं दी है जो तुम मुझे बोल रही है कि अपना बुढ़िया ब्लाउज पहनती है, तुमको भी तो बहुत कुछ दिए हैं। तो फिर हाँ, फिर उसके बेटे आए, तो बेटा को इन्होंने कहा देखो अपना कन्या को समझा लो, अपना पत्नी को समझा लो, हमको बार बार ताना मारती है। जब हम अलग हो गए हैं, जब हम अलग हो गए हैं, तुम अपना खाता है, हम अपना खाते हैं, तो हम ब्लाउज पहने मखमल का, चाहे कुछ भी पहने, तुमको उससे क्या मतलब है? तो तुम्हारी पत्नी हमको बार बार ताना काहे मारती है? तो उन्होंने फिर वही कहा कि मुझे तुम लोगों के झगड़े समझ में नहीं आते हैं। और इतने ही देर में उसकी जो बहू थी, ने उसकी जो बहू नजम्मा थी, उन्होंने कान का, नाक का सब निकाल के दे दिया। बोला लो अब बुढ़ारी में ये भी पहनो, अब बुढ़ारी में ये भी पहनो, ऐसा उन्होंने कह दिया। ठीक है, ऐसा उन्होंने कह दिया। तो बस ये कहानी ऐसा चल ही रहा था, एक एकदम घर की कहानी लग रही है, ऐसा कहानी चल ही रहा था, ठीक है। अब बच्चों, अब बच्चों ये बताओ, अब ये बताओ, क्या इस कहानी में सास और बहू का मेल होगा या नहीं होगा? अब आगे बताओ, इस कहानी में सास और बहू का मेल होगा या नहीं होगा? जल्दी बताओ, यस और नो। अगर मेल होगा तो हम मेल करवाते हैं बच्चों, यदि मेल होगा तो आ जाओ हम मेल करवा देते हैं, ठीक है। तो ये है बच्चों मंगम्मा, ये है मंगम्मा, ध्यान सुनना, ये है बच्चों मंगम्मा, सुन लो ध्यान, ये है मंगम्मा, ये है मंगम्मा, मंगम्मा, और ये है इसकी बहू नजम्मा, ये है इसकी बहू नजम्मा बच्चों, ठीक है ना, ये है इसकी बहू नजम्मा, ठीक है। हाँ, जब बच्चों नहीं होगा सर, नहीं होगा सर, होगा सर, होगा सर। <laughs> जब बच्चों इसकी बहू नजम्मा को ऐसा पता चला कि माँ जी के पास कुछ पैसे हैं, माँ जी के पास कुछ पैसे हैं और जो गाँव का, जो गाँव के लोग हैं, अगर मंगम्मा नजम्मा एक साथ नहीं हुई, सास बहू का मिलन नहीं हुआ, तो बीच में गाँव वाले फ़ायदा उठा लेंगे। जैसे एक व्यक्ति आता है बीच में रगम्पा, रगम्पा के बारे में सुने हैं ना, रगम्पा इससे पैसा मांग लेता, इसीलिए नजम्मा ने अब एक षड्यंत्र रचा। बोलो कौन सा षड्यंत्र रचा बच्चों, जल्दी बताओ कौन सा षड्यंत्र रचा। अब क्या किया कि नजम्मा ने अपना जो छोटा, अपना जो बेटा था, बेटा का तो नाम नहीं दिया गया, अपना जो बेटा था, अपना जो बेटा था उसका क्या नाम था बताओ? नहीं पता सर, नाम नहीं पता है। गाँव घर में भी झगड़ा होता है, आपके घर में भी होता होगा सास बहू का झगड़ा, तो बेट जो पोता होता है ना वही मनाता है, जाके दादी गोदी में बैठ जाएगा, दादी दादी हमरा बिस्कुट <laughs> ठीक है, चॉकलेट चॉकलेट ऐसे करते ना। तो क्या हुआ ना, ये जो अपने बेटे को दादी के पास भेज दिया, अब जो बेटा है उनके पास ही रहने लगा, जाके खाने पीने लगा, खाने पीने लगा, और इसको सिखा दिया अच्छे से कि कुछ भी हो जाए तुमको उधर से आना नहीं है, दादी के पास रहना है, ठीक है, दादी के पास रहना है, कुछ भी हो जाए वापस नहीं आना है, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि <clears throat> ये चला गया दादी के पास और दादी के पास ही बच्चों रहने लगा, ठीक है। और दादी के पास ही एक बार रात को, है ना, एक बार रात को मतलब दादी भेज रही थी कि जाओ अब तो दिन भर मेरे साथ रह लिया, अब रात को चले जाओ मम्मी के पास। तो बोला नहीं, हम आप ही के साथ रहेंगे, हम आप ही के साथ रहेंगे। और बच्चों इसी के साथ रहते रहते एक दिन क्या हुआ, एक दिन बहू को ऐसा एहसास हो गया, बहू को ऐसा एहसास हो गया कि हम दोनों को एक साथ रहना चाहिए। और फिर बहू ने जाकर के सास को कहा, माँ जी जो होने का था वो हो गया, अब चलिए हम लोग फिर से एक साथ रहते हैं, हम लोग फिर से एक साथ रहते हैं। और फिर दोनों बच्चों एक साथ रहने लगे, सब खाना पीना सब साथ होने लगा, बेटा भी साथ आ गया। और प्यारे बच्चों फिर से, है ना, और और फिर मंगम्मा के साथ इसकी बहू भी दही बेचने के लिए जाने लगी, मंगम्मा के साथ इसकी बहू भी बच्चों दही बेचने जाने लगी, ठीक है ना। इसकी जो बहू थी वो भी साथ में दही बेचने जाने लगी बच्चों। तो बोलिए क्वेश्चन पर आए हम, अगर आप कहेंगे तो हम क्वेश्चन पर आएँगे बच्चों, और बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, हंसो मत <laughs> ठीक है। इसमें मेन होता है बच्चों क्वेश्चन का, बहुत सारे क्वेश्चन होंगे। ये फिर एक साथ हो गए दोनों, ठीक है, और दोनों एक साथ हो गए। और कहते हैं बच्चों कि इस घर में लेकिन अभी भी, है ना, लेकिन इस घर में अभी भी बच्चों स्वतंत्रता की होड़ थी।
इस घर में स्वतंत्रता की होड़ थी अभी भी बच्चों, है ना, अभी भी स्वतंत्रता की होड़ थी। जो माँ थी, जो माँ थी वो अपने बेटे पर बच्चों अधिकार जमाना चाहती थी, अपने बेटे पर अपना अधिकार जमाती थी कि मैंने अपने बेटे को पैदा किया है, मैंने इसे दूध पिलाया है, मैंने पाल पोस कर बड़ा किया है, और आज ये बेटा अपने कन्या के बात पर रहता है, अपनी पत्नी के बात पर रहता है, ठीक है ना। तो बच्चों माँ अपने बेटे पर अधिकार जमाना चाहती थी, और जो कन्या थी यानी जो पत्नी थी, हंसना मत आप लोग, और ये जो पत्नी थी ये अपने पतिदेव पर अधिकार जमाना चाहती थी। ये जो पतिदेव हैं, देखिए इसको, ये जो पतिदेव हैं इस पर अधिकार जमाना चाहती थी कि ये हमारे पतिदेव हैं, इसके ऊपर। तो प्यारे बच्चों अक्सर ऐसा होता है, आप अपने गांव घर में अपने आसपास में एक नज़र दौड़ा कर देखिए, एक माँ एक बच्चे को जन्म देती है, आपको भी अगर एक आप लड़का हैं तो आपको जन्म दी है, लड़की की बात यहाँ नहीं हो रही है, और हम लोग बड़े होते हैं और बड़े होने के बाद फिर हम लोग शादी करते हैं, और शादी होने के बाद हम लोग के लिए माँ कौन बन जाती है, जो पत्नी है। बोलिए मैडम जी क्या करना है, जाइए जा कर के तेल लाइए, तुरंत गए। बोलिए मैडम जी क्या लाना है, तो जाइए जा कर के सब्जी लाइए, तुरंत चले जाते हैं। हम लोग माँ को बच्चों भूल जाते हैं, है ना, हम लोग माँ को भूल जाते हैं, ठीक है। और ये सच्चाई है, अपने आसपास में आप देखिए, अपने घर में भी आपका हो सकता है ऐसा होगा कि हम लोग क्या करते हैं कि अगर आप लोग बच्चों अभी छोटे हैं तो अपनी दादी को कभी मत भूलिएगा, के योगदान को, कि दादी के कारण ही आज आपके पिताजी इस धरती पर है और पिताजी के कारण आप इस धरती पर हैं, ठीक है। हम अक्सर क्या करते हैं कि घर में बूढ़े लोगों को आदर नहीं करते, कहते हैं आपने किया ही क्या है मेरे लिए, मेरे लिए क्या किया है आपने, कुछ भी नहीं किया है, जो किया है तो मतलब <laughs> हमने खुद किया है। तो बच्चों पाल पोस कर हम हमें जो बड़ा करती है माँ, और जैसे ही हमारा विवाह होता है, जैसे ही हमारी शादी होती है, फिर हम लोग पत्नी के हो जाते हैं और सब कुछ पत्नी। तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है बताओ, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है बच्चों? इस कहानी में एक विधवा औरत की कहानी को दर्शाया गया है जिसका नाम मंगम्मा है, और उसके पति इस दुनिया में नहीं है, और वो अपना पेट चलाने के लिए, पेट चलाने के लिए वेंकटपुर से बेंगलोर तक दही बेचने के लिए जाती है और घर घर जाकर कहती है दही लेवा हो, दही लेवा हो, दही लेवा हो, दही बेचती है। उसके बाद जब वो दही बेचकर घर आती है तो साथ में कुछ कुछ लेकर आती है, जैसे मिठाई, केरा, कुछ भी अपने पोते के लिए लेकर आती है। वहीं पर जो उसकी बहू होती है, एक बार फिर से सुन लेना, वो उसकी जो बहू होती है बहू बेटे को मतलब अपने पोते को मारती है, उसी बीच में बस मना करती है मगम्मा कि क्यों पीट रही है इस बच्चे को। इसी बात को लेकर मगम्मा, उसकी बहू नजम्मा उस पर उलझ जाती है और दोनों के बीच लड़ाई हो जाता है, ठीक है ना। और इस लड़ाई के कारण से दोनों अलग हो जाते हैं। अलग होने के बाद मगम्मा अपना दही बेचने का काम करती रहती है, करती रहती है, करती रहती है। बीच में उसे एक व्यक्ति मिलता है जिसका नाम है रगम्पा। रगम्पा गांव का जुआरी होता है जो मगम्मा से कुछ पैसा कर्ज मांगता है। मगम्मा उसे कर्ज नहीं देती है तो अमराई के कुएं के पास उसका हाथ पकड़ लेता है। कैसे हाथ पकड़ता है बोलो, कैसे हाथ पकड़ता है बोलो? हाथ पकड़ता है जैसे कि उसके पति ने भी कभी नहीं पकड़ा हो। ये कहा जाता है कि मगम्मा रगम है ना, रगम्पा जो था वो मगम्मा से शादी करना चाहता था। ऐसे हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि तुम बहुत अच्छी हो। <laughs> क्या कहता है बुढ़िया को? बुढ़िया को कहता है कि तुम बहुत अच्छी हो। सोचो यार, बूढ़ा है ना, बूढ़ा और बुढ़िया क्या स्वैग है ना, कहते हैं कि तुम बहुत अच्छी हो, ठीक है। और ऐसा कहने के बाद मगम्मा फिर उसके हाथ छुड़ा करके मगम्मा भाग जाती है। और ये सब चीज वह किसको सुना रही है बताओ? ये कहानी बच्चों किसको सुना रही है? ये कहानी सुना रही है जो लेखिका हैं जिसका नाम है श्रीनिवास। ऐसा इसमें एग्जैक्ट नहीं कहा गया है, लेकिन ऐसा लगता है पढ़ करके वह माँ जी, माँ जी को पूरी कहानी सुनाती है, माँ जी को पूरी कहानी सुनाती है। और जो भी पैसा बच्चों, जो भी पैसा मगम्मा के पास था, उन सभी पैसे को के बारे में वह माँ जी से बात करती है कि माँ जी मेरे पास कुछ पैसे हैं, मैं आपको लाकर दूंगी और आप उसको बैंक में जमा कर देना, बैंक में जमा कर देना। ऐसा कहकर मगम्मा अगले दिन मगम्मा के पास जो भी खुले पैसे थे, दही बेचने से क्या मिलता, खुला पैसा, जो भी खुले पैसे थे वो सभी माँ जी के पास लेकर जाती है। तो मगम्मा अपना पैसा किसके पास जमा करना चाहती है? एग्जाम में पूछा जाएगा, मगम्मा <clears throat> अपना पैसा किसके पास जमा करना चाहती है? जल्दी बताओ। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि मगम्मा अपना पैसा किसके पास जमा करना चाहती है, तो उत्तर लिखना बच्चों, माँ जी के पास, माँ जी के पास अपना पैसा जमा करना चाहती है, है ना, माँ जी के पास अपना पैसा जमा करना चाहती है। तो बच्चों <clears throat> जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं, मेहरारू के फेरा में मत पड़ना रे भाई, एक बच्चा लिखा है <laughs> मेहरारू के फेरा में मत पड़ना रे भाई। बच्चों हम लोग अक्सर इस चीज़ को जानते हैं कि हमें उनके चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए और फिर भी हम लोग पढ़ते हैं। बोलो पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं? हाँ या ना, जल्दी बोलो, हाँ या ना? यस गुरुजी, यस गुरुजी। <laughs> मेहरारू के चक्कर में <laughs> देखो बच्चों सब लोग पढ़ते हैं, मेरी भी शादी होगी, हम लोग भी पढ़ेंगे, लेकिन बच्चों हमें इस बात का हमेशा याद होना चाहिए कि जो माता पिता होते हैं वो सबसे परम होते हैं, सबसे हमारे आदर्श होते हैं। तो माता पिता को हमें ज़्यादा वैल्यू देना चाहिए, उसके बाद पत्नी है ना, उसके बाद पत्नी को, याद रखना, ठीक है। आ जाओ बच्चों, <clears throat> क्या शुरू से हम क्वेश्चन पर आ जाए?
क्या शुरू से हम क्वेश्चन पर आ जाए? एक एक क्वेश्चन पर हम लोग बात करेंगे बच्चों, एक एक क्वेश्चन पर। एग्जाम में अगर पूछा जाएगा बच्चों, है ना, अगर एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे कि एक एक क्वेश्चन पर हम चर्चा करते हैं, चलो। और पता है रगम्पा ने क्या बोला था? रगम्पा ने कहा था कि आ, मुझे आ, कुछ पैसे कर्ज दे दो और मैं रागी बेचकर वापस करूंगा। एग्जाम में एक बार पूछा गया है कि रगम्पा क्या बेचकर पैसा वापस करने वाला था, बोलो क्या बेचकर? तो बच्चों रागी बेचकर। क्या बेचकर? रागी। रागी बेचकर वह पैसा वापस करने वाला था। अब रागी क्या होता है सर जी? हम लोग तो इसे राई बोलते हैं। रागी बेचकर उन्होंने कहा था मैं पैसा वापस करूंगा। आ जाओ, एक बात हम शुरू से करते हैं बच्चों। सबसे पहले बताओ हम लोग कौन सी कहानी पढ़ रहे हैं? कहानी का नाम है बच्चों दही वाली मंगम्मा। कहानी का नाम क्या है? दही वाली मंगम्मा। बच्चों दही वाली मंगम्मा, सबसे पहली बात है कि यह बच्चों कैसी कहानी है, मतलब किस भाषा की कहानी है, किस भाषा की कहानी है? तो कहना बच्चों कन्नड़। कन्नड़ किसकी है? कन्नड़ भाषा की कहानी है। अब इसको कैसे याद रखें बच्चों? कन्नड़ भाषा की कहानी है, कैसे याद रखें कि मंगम्मा कहानी जो है दही वाली मंगम्मा कन्नड़ भाषा की है। इसको ट्रिक देखो बच्चों, ट्रिक ट्रिक देखो बच्चों। दही जब हम बेचते हैं तो दही है ना, दही बेचते हैं तो कहाँ लग जाता है बोलो? दही लेवो हो, जब हम दही बेचते हैं बच्चों तो दही थोड़ा सा गिरकर कान में लग जाता है। कहाँ लगता है? कान में। कान में लगता है, इसलिए कौ से कान, कौ से कन्नड़। ठीक है बच्चों, जब हम दही बेचने वाले तो इसके जो लेखक हैं उसका नाम क्या है? श्री, क्या नाम है? श्रीनिवास। क्या नाम है? श्रीनिवास। तो बच्चों निवास का मतलब क्या होता है? ट्रिक बनाओ। निवास का मतलब होता है घर, निवास का मतलब होता है घर। और बच्चों हम लोग घर घर जाकर दही बेचते हैं, दही लेवा हो, दही लेवा हो, दही लेवा हो, तो घर घर बेचते हैं इसीलिए। या फिर याद रखना बच्चों कि दही बेचने बोलते हैं श्री हरि, श्री हरि, मतलब या फिर श्री बोल बोल के दही बेचते हैं, या हम घर घर दही बेचते हैं, इसीलिए बच्चों है ना श्रीनिवास इसके लेखक। इसका पूरा नाम बताओ क्या है? इसका पूरा नाम बताओ, पूरा नाम बच्चों है ना, पूरा नाम क्या है, है ना, मास्ती वेंकटेश। क्या नाम है? मास्ती। लेखक का जो पूरा नाम है वो बच्चों मास्ती वेंकटेश, इसका पूरा नाम है ना, वेंकटेश है ना, वेंकटेश, इसका पूरा नाम है मास्ती वेंकटेश। बच्चों अगर आपसे पूछा जाए कि इनका जन्म कब हुआ था, इनके जन्म के बारे में पूछा जाए कि इनका जन्म कब हुआ था, तो कहना बच्चों 6 जून, क्या बोलना, 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में। आपसे ये पूछा जाए बच्चों जन्म हुआ कब था, है ना, दही कैसे बिकता था? दही बिकता था बच्चों एक आठ या नौ एक में ना, यानी कि इसका है ना, इसका ट्रिक है कि अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ इक्यानवे रुपए में दही बिकता था, इसलिए इसका जन्म होगा 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में। पूछा जाए बच्चों जन्म कहाँ हुआ था, कहाँ हुआ था, तो कहना बच्चों कर्नाटक के कोलार जिले में ना, कर्नाटक के कोलार जिले में, कर्नाटक के कोलार जिले में इनका जन्म हुआ था, कर्नाटक के कोलार जिले में। लेकिन बच्चों ये कहानी लिखी गई है कन्नड़ भाषा में, लेकिन हम पढ़ते क्या हैं बच्चों, है ना, पढ़ते हम लोग जो हैं इसे लिखी गई है कहानी कन्नड़ भाषा में, लेकिन हम पढ़ते हैं हिंदी में। तो हिंदी में लिखने वाले व्यक्ति कौन है? इसका अनुवादन किसने किया है हिंदी में? तो हम लोग हिंदी में पढ़ रहे हैं, हिंदी में किसने लिखा है? तो हिंदी में लिखने वाले व्यक्ति का नाम बताओ जल्दी से, कौन है? हिंदी में लिखने वाले बी आर नारायण। कौन है? बी आर नारायण ने इसे हिंदी में लिखा है, बी आर नारायण ने। बच्चों एक चीज याद रखना है ना, बी आर नारायण ने यहाँ पर एक चीज मैंने छोड़ दिया कि बच्चों इसमें जो है उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है बच्चों, है ना। अगर आपसे पूछा जाए कि श्रीनिवास को कौन सा पुरस्कार मिला है बताओ, श्रीनिवास को कौन सा पुरस्कार मिला है, तो कहना बच्चों साहित्य अकादमी पुरस्कार। कौन सा पुरस्कार मिला है? तो इन्हें बच्चों एक ना पुरस्कार मिला है जिसका नाम है साहित्य अकादमी पुरस्कार। साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला है बोलो, कब मिला है? तो बच्चों एग्जाम में पूछा गया था इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला था, तो उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। अगर आपसे ये पूछा जाए बच्चों कि साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ अड़सठ में किसके लिए मिला है, कौन सी कहानी के लिए, तो बच्चों इनकी एक कहानी संकलन है जिसका नाम है सन्ना कथे, है ना, कथे गुलू। क्या नाम है? तो बच्चों कहानी संग्रह है, इसकी एक कहानी संग्रह है, इसकी जो एक कहानी है ना, क्या नाम है बच्चों ध्यान रखना, कहानी संकलन है जिसका नाम है, कहानी संकलन है, कभी नहीं पूछा गया लेकिन पूछा जा सकता है। नाम है बच्चों, नाम है सन्ना। क्या नाम है बोलो? सन्ना। कहानी संकलन का नाम है सन्ना कथे गुलू, है ना, कथे गुलू, है ना, सन्ना कथे गुलू कहानी के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। इस चीज को याद रखना बच्चों। क्या गुरुजी कभी पूछा गया है? आज तक कभी नहीं पूछा गया है, लेकिन बच्चों पूछा जा सकता है। अगले बात में आते हैं कि मंगम्मा क्या बेचती थी बच्चों। मंगम्मा, मंगम्मा क्या बेचती थी? मंगम्मा क्या बेचती थी? मंगम्मा बेचती थी क्या बच्चों बोलो? मंगम्मा क्या बेचती थी? दही बेचती थी। पूछा जाए बच्चों कि मंगम्मा जो है, मंगम्मा दही बेचने कहाँ जाती थी, तो कहना बच्चों बेंगलोर। कहाँ जाती थी? बेंगलोर जाती थी। मंगम्मा का गांव का नाम बताओ क्या था? मंगम्मा के गांव का नाम, गांव का नाम क्या था बच्चों? तो मंगम्मा के गांव का नाम था वेंकटपुर, है ना। क्या नाम था? आ, वेंकटपुर, है ना, वेंकटपुर, है ना, वेंकटपुर बच्चों, वेंकटपुर गांव का नाम था। बच्चों मंगम्मा का गांव कहाँ था? मंगम्मा का गांव कहाँ था बच्चों? अवलुरु के पास। गांव कहाँ था? गांव कहाँ था मंगम्मा का? गांव था बच्चों अवलुरु के पास। किसके पास था? अवलुरु के पास इसका गांव था। अगर आपसे ये पूछा जाए कि मंगम्मा की बहू का नाम क्या था, मंगम्मा की बहू का नाम था बच्चों नजम्मा। क्या नाम था? मंगम्मा की बहू का नाम नजम्मा था। अगर आपसे पूछा जाए बच्चों कि मंगम्मा का विवाद किसके साथ होता था, यानी कि लड़ाई झगड़ा, माथा पच्ची, है ना, ऐसे ऐसे घिंचा घिंची बच्चों, यानी कि मंगम्मा का विवाद किसके साथ था, तो बच्चों मंगम्मा का विवाद भी बच्चों बहू के साथ था, बहू के साथ विवाद था। कहते हैं बच्चों कि मंगम्मा किसके लिए मिठाई लाती थी? मंगम्मा किसके लिए मिठाई लाती थी? तो मंगम्मा बच्चों मिठाई लाती थी पोते के लिए। किसके लिए? पोते के लिए। बहू ने किसे पीटा था?
बहू ने किसे पीटा था? बहू ने किसे पीटा था? बहू ने किसे पीटा था? तो बच्चों पोते को, है ना, पीटा था। बहू ने किसे पीटा था? तो बच्चों बहू ने पीटा था किसको? पोते को। किसने कहा था क्यों री राक्षसी बच्चे को क्यों मार रही है? किसने कहा था? किसने कहा था? किसने कहा था? कहा था क्यों री राक्षसी, क्यों री राक्षसी बच्चे को क्यों पीट रही है? क्यों री राक्षसी बच्चे को क्यों पीट रही है? ऐसा किसने कहा था? तो बच्चों मगम्मा ने ऐसा कहा था। किसने कहा था बच्चों? यदि बच्चा उधम मचाए तो उसे डांटने का, है ना, यदि यदि बच्चा उधम मचाए, है ना, आ, लड़का कुछ उधम करता है तो उसे मना करने का हक मुझे नहीं है, ऐसा किसने कहा था? लड़का कुछ उधम मचाए, लड़का कुछ उधम मचाए, उधम मचाए तो उसे मचाए तो उसे मना करने का हक मुझे नहीं है, उसे मना करने का हक, मना करने का हक मुझे नहीं है, ऐसा किसने कहा था? ऐसा बच्चों नजम्मा ने कहा था। ऐसा किसने कहा था? नजम्मा ने कहा था, नजम्मा ने कहा था, है ना। आ, मुझे झगड़ा पसंद नहीं, ऐसा किसने बोला था? मुझे झगड़ा पसंद नहीं, ऐसा किसने कहा था? मुझे झगड़ा पसंद नहीं, ऐसा किसने कहा था? जल्दी बोलो। मुझे झगड़ा पसंद नहीं, ऐसा किसने कहा था? ऐसा बच्चों बेटे ने कहा था। ऐसा मगम्मा के बेटे ने, किसने? तो मगम्मा के बेटे ने, मगम्मा के बेटे ने ऐसा कहा था कि मुझे झगड़ा पसंद नहीं, मुझे झगड़ा पसंद नहीं। बच्चों तो मगम्मा अपने बेटे से कब अलग हुई थी, है ना? मगम्मा अपने बेटे से कब अलग हुई थी बताओ। मगम्मा अपने बेटे से कब अलग हुई थी, कब अलग हुई थी? तो बच्चों मगम्मा अपने बेटे से आज दोपहर से, है ना, आज लिखना है ना, कल दोपहर से नहीं, परसों दोपहर से नहीं, आज दोपहर से, आज दोपहर से मगम्मा अलग हो गई थी। अगर बच्चों आपको समझ में आ रहा है तो आप सभी लोग क्लास को लाइक कीजिए, सभी लोग एक साथ। मैं चाहता हूं बच्चों 1.5 के लाइक अभी होना चाहिए, तो जितने भी लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया है एक साथ सब लोग लाइक कीजिए, एक साथ, कोई नहीं छोड़ेगा। और अपने दोस्तों में एक बार शेयर कीजिए, एक साथ बच्चों लाइक करके, सभी बच्चे एक साथ लाइक करके अपने दोस्तों में बस शेयर कर दीजिए, एक साथ सब लोग शेयर कीजिए जल्दी से। कब से अलग, है ना। अगर आपसे पूछा जाए कि बच्चों, <clears throat> है ना, पूछा जाए कि मगम्मा की कुआं कहाँ था बच्चों, है ना, <clears throat> रास्ते में कौन सा कुआं था, रास्ते में कौन सा कुआं था? तो बच्चों रास्ते में जो कुआं था उसका नाम था अमराई का कुआं। क्या नाम था? अमराई का कुआं, अमराई का कुआं। पूछा जाए बच्चों मगम्मा क्या खाती थी, मगम्मा, मगम्मा क्या खाती थी?
मंगम्मा क्या खाती थी? तो बच्चों कहना पान सुपारी। क्या खाती थी? मंगम्मा पान सुपारी खाती थी। लेकिन बच्चों, है ना, रगम्पा ने मंगम्मा से क्या मांगा था? रगम्पा ने रगम्पा ने मंगम्मा से क्या मांगा था? रगम्पा ने मंगम्मा से बच्चों क्या मांगा था? चूना मांगा था। क्या मांगा था? चूना। दूसरा दिन तो पान भी मांग लिया था, है ना। एक दिन बच्चों चूना मांगा था, दूसरा दिन पान मांगा था। पूछा जाए बच्चों कि रगम्पा मंगम्मा से क्या चाहता था, है ना, रगम्पा मंगम्मा से क्या चाहता था? रगम्पा मंगम्मा से, मंगम्मा से क्या चाहता था? तो बच्चों कहना कर्ज चाहता था ना, कर्ज चाहता था। पूछा जाए कि मंगम्मा का हाथ किसने पकड़ा था? मंगम्मा का हाथ किसने पकड़ा था? तो कहना बच्चों मंगम्मा का हाथ पकड़ा था रगम्पा ने। रगम्पा, रगम्पा ने, रगम्पा ने पकड़ा था। मखमल की ब्लाउज बच्चों कितने रुपए गज थी? मखमल की ब्लाउज, मखमल, मखमल की ब्लाउज कितने रुपए गज थी? मखमल की जो कपड़ा था बच्चों, मखमल का कपड़ा कितने रुपए गज का था? मखमल का कपड़ा बच्चों सात से आठ रुपए, कितना? सात से आठ रुपए गज था, सात से आठ रुपए। लेकिन पूछा जाए बच्चों कि मंगम्मा का ब्लाउज कितने रुपए का था ना, मंगम्मा का ब्लाउज, मंगम्मा का जो ब्लाउज था वो कितने रुपए का था बच्चों? तो मंगम्मा का ब्लाउज आठ रुपये का था। कहीं ये बात शायद जिक्र नहीं है, लेकिन बच्चों objective में पूछा जाता है, है ना, सात से आठ रुपए प्रति गज का कपड़ा है और उसके एक गज में समझो बना होगा, आठ रुपए का था। ठीक है, अगला बच्चों, मंगम्मा अपना पैसा कहाँ जमा करना चाहती थी? मंगम्मा अपना पैसा किसके पास, अपना पैसा किसके पास रखना चाहती थी? तो बच्चों मंगम्मा अपना पैसा माँ जी के पास रखना चाहती, किसके पास? माँ जी के पास रखना चाहती थी, माँ जी के पास रखना चाहती थी, है ना, अपना पैसा बच्चों माँ जी के पास रखना चाहती थी। बहू ने सास को मनाने के लिए किसे सास के पास भेजा? बहू ने सास को मनाने के लिए, बहू ने सास को मनाने के लिए, सास को मनाने के लिए किसको, है ना, सास को मनाने के लिए किसे अपने सास के पास भेजा? तो बच्चों बेटे को भेजा था। किसको? बेटे को भेजा था। किसको? बेटे को अपने सास के पास भेज दिया था। बेटे को अपने सास के पास भेजा था कि जाओ दादी के पास, ठीक है बच्चों, दादी के पास जाओ, और ऐसे करने से दादी मान गई। बच्चों पूछा जाए मंगम्मा से शादी करना कौन चाहता था? अगर देखो ऐसे तो बुक में नहीं लिखा है कहीं पर शादी के बारे में, लेकिन हाथ पकड़ा था। पूछा जाए बच्चों कि मंगम्मा से शादी करना कौन चाहता था, शादी करना कौन चाहता था? तो कहना बच्चों रगम्पा, है ना। देखो ऐसा कहीं लिखा नहीं गया है, लेकिन बच्चों अगर objective में क्वेश्चन आ जाता है तो आपको रगम्पा कह देना है। क्या कह देना है बताओ? रगम्पा कह देना है। कोई दिक्कत है तो बोलो, है ना, रगम्पा कह देना है बच्चों, कोई दिक्कत? रगम्पा कह देना। अब बच्चों देखो, है ना, मेरे ख्याल से सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, मुझे ऐसा लग रहा है कि सारे क्वेश्चन अब बन जाने चाहिए बच्चों।
बन जाएंगे बताओ, है ना। रास्ते में अमराई का कुआं है, वो उससे चूना मांगता है, रागी, है ना। क्या बेचकर पैसे वापस करता? रगम्पा ने क्या बेचकर पैसा वापस करने की बात की थी? क्या बेचकर बच्चों? रगम्पा क्या बेचकर पैसा वापस करता बताओ, क्या बेचकर? तो उन्होंने बोला था बच्चों कि मैं रागी बेचकर पैसा वापस करूँ। क्या बेचकर? रागी बेचकर बच्चों, है ना, रागी बेचकर मैं पैसा वापस कर दूंगा, है ना, रागी बेचकर मैं पैसा वापस कर दूंगा, ठीक है ना, रागी बेचकर मैं पैसा वापस कर दूंगा, ठीक है। चलो, तू गले में फांसी लटका कर घूमता है, ऐसा किसने बोला था? जब एक लड़के ने मंगम्मा को कहा था, वाह बुढ़िया मखमल की ब्लाउज पहन के, मखमल की कोट पहन के घूम रही है, तो मंगम्मा ने उस लड़के को क्या बोला था कि तू गले में फांसी लटका कर घूमता है, तू गले में फांसी लटका कर घूमता है तो मैं कुछ नहीं बोलता, ऐसा किसने बोला था? ऐसा मंगम्मा ने। बच्चों आ, मंगम्मा ने एक बार आ, आ, मंगम्मा ने एक बार माँ जी को कहानी सुनाते हुए ये कहा था कि मेरा बेटा अपनी पत्नी पर लटना, मेरा बेटा उस पर लट्टू रहता है, लट्टू रहता है मतलब आगे पीछे घूमता रहता है, पत्नी जिधर जाए बेटा उधर चला जाता है। <laughs> तो एग्जाम में पूछा जाएगा कि किसने कहा था मेरा बेटा उस पर लट्टू रहता है, ऐसा किसने कहा था? मेरा बेटा उस पर लट्टू रहता है, ऐसा किसने कहा था? तो बच्चों आंसर कहना कि मंगम्मा ने कहा था। उस घर में अब स्वतंत्रता की होड़ लगी है, ये लाइन किस कहानी की है बताओ? उस घर में अब स्वतंत्रता की होड़ लगी है, होड़ लगी है, यह लाइन किस कहानी की है? बच्चों स्वतंत्रता की होड़ मतलब बेटा ना, माँ चाहती है कि बेटा मेरा हो, पत्नी चाहती है कि पति मेरा हो, तो स्वतंत्रता की होड़ लगी है। ये लाइन बच्चों किस कहानी की है? तो ये दही वाली मंगम्मा कहानी की है। बच्चों अब यहाँ से सब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या क्या बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन बनेगा कि दही वाली मंगम्मा, है ना, मंगम्मा का चरित्र चित्रण करें, तो आंसर क्या लिखेंगे? मंगम्मा एक विधवा औरत है जो दही बेचने के लिए अवलूरू से या फिर सॉरी वेंकटपुर से बेंगलोर तक आती है और दही बेचकर अपना जीवन यापन करती है। मंगम्मा के एक बेटे हैं, एक बहू और एक पोते हैं। मंगम्मा का अपनी बहू के साथ लेकर विवाद होता रहता है। अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा, रगम्पा कौन था और मंगम्मा से क्या चाहता था? तो उत्तर क्या लिखेंगे? रगम्पा मंगम्मा के गांव का एक जुआरी व्यक्ति था जो मंगम्मा से कुछ पैसे कर्ज लेना चाहता था। ठीक है, <laughs> कर्ज लेना चाहता था। इसके लिए उन्होंने एक बार अमराई के कुएँ के पास मंगम्मा का हाथ भी पकड़ा था। एग्ज़ाम में पूछा जाएगा क्वेश्चन कि मंगम्मा का अपनी बहू नजम्मा से किस बात को लेकर विवाद हुआ था? तो उत्तर लिखेंगे, मंगम्मा का अपनी बहू नजम्मा के साथ हाँ विवाद तब हुआ था जब नजम्मा अपने बेटे को पीट रही थी और मंगम्मा ने उसे बोला, क्यों री राक्षसी, बच्चे को क्यों पीट रही है? इसी बात को लेकर मंगम्मा और नजम्मा के बीच विवाद हो गया। ठीक है? <laughs> मुझे लगता है बच्चों, है ना? तो रागी क्या होता है? पता नहीं बच्चों, रागी क्या है इसमें तो ज़्यादा पता नहीं चला। तो बताओ, क्या कोई objective क्वेश्चन या कोई सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका इस चैप्टर से छूट सकता है तो आप मुझे बताएँ। जल्दी से, यस और नो, यस और नो बच्चों, नहीं छूट सकता है तो कल होगा इसका टेस्ट बच्चों। क्या आप तैयार हो? कल इसका टेस्ट है। कल बच्चों हम लोग इसका objective क्वेश्चन करेंगे और प्लस में सब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। तो बताओ बच्चों, यहाँ से कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं? एक नंबर वाले और दो नंबर वाले। तो बच्चों इस चैप्टर से लगभग <clears throat> दो से तीन objective, तीन objective और एक सब्जेक्टिव, पाँच अंक आप यहाँ से आज आज ला लिए। पाँच नंबर की बच्चों पढ़ाई हो गई, पाँच नंबर की आपकी पढ़ाई हो गई। इसका पीडीएफ प्यारे बच्चों आपको पेड क्लास में मिल जाएगा, इसका नोट्स प्यारे बच्चों आपको पेड क्लास में मिल जाएगा। आप लोग सभी लोग ज्वाइन कर लिए हैं? जल्दी बताओ, सभी लोग ड्रीम 450 प्लस कोर्स ज्वाइन है? जल्दी बोलो हाँ या ना। बच्चों ड्रीम 450 प्लस कोर्स आप ज्वाइन होंगे, यस और नो? आज हम बहुत बड़ी बात बताने वाले ड्रीम 450 प्लस कोर्स के बारे में कि मात्र बच्चों चार सौ निन्यानवे रुपये फीस दे करके आप एक साल पढ़ सकते हैं। बच्चों आपको पता होगा कि लास्ट में हम जब ये कोर्स लेकर आएँगे क्रैश कोर्स, तो वहाँ पर भी लगभग फीस इतना ही हम लेते हैं बच्चों, एक आध सौ रुपये कम होगा। तो आप बिल्कुल भी देर ना करें, आप हमारे साथ जुड़े। YouTube पर सारी क्लासेस होती हैं और इसका पैनल नोट्स ये जो हम लिखते हैं बच्चों, इसका ये है ना, देखो आप कम पैसे में भी बहुत जगह पढ़ाई कर सकते हैं, पर जिस क्वालिटी की एजुकेशन आप Disha Online Classes पर लेते हैं, आपको विश्वास है या नहीं है गुरुजी पर बताओ? इस क्वालिटी का एजुकेशन अगर हम चाहें बच्चों तो फीस दो हज़ार भी रख सकते हैं, फिर भी बच्चे मुझसे लेंगे क्योंकि Disha Online Classes एक विश्वास है। लेकिन बच्चों हम चाहते हैं इतनी फीस हो जो हर बच्चा दे सके। तो जो लोग नहीं लिए बच्चों, कोर्स परचेज नहीं किए, तो आप लोग सर्च करना YouTube पर Disha Online Classes, ठीक है ना, Disha Online Classes YouTube पर नहीं बच्चों, प्ले स्टोर पर ऐप download करना और ऐप से जाकर कोर्स परचेज कर लेना। बहुत सारे बच्चे कहते हैं गुरुजी हम कोर्स नहीं परचेज कर सकते, हम फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम नहीं चलाते। आप किसी दुकान से कर सकते हैं, आप किसी भैया के फ़ोन से, चाचा, मम्मी, पापा, किसी के भी फ़ोन से पेमेंट करके इस नंबर पर double seven double zero eight seven nine four five three पर आप पेमेंट करके बच्चों आप हमें स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं और उस स्क्रीनशॉट में आप मुझे अपना नंबर देंगे, जिस नंबर से हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे और प्यारे बच्चों जहां आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी और सारा क्लास आपको मिलता है ऐप पर बच्चों, ऐप पर भी जोड़ दिया जाएगा। तो कितने बच्चे हैं जो कल ज्वाइन होने वाले हैं, जल्दी से हाथ उठाओ। Yes sir, yes sir, yes sir. इसके बाद की क्लास कौन सी है बच्चों? इसके बाद है फिजिक्स का पहला चैप्टर का objective सब्जेक्टिव। फिजिक्स का बच्चों प्रकाश का परावर्तन आज लास्ट क्लास है, प्रकाश का परावर्तन। और प्यारे बच्चों इसका होने वाला है क्वेश्चन बैंक। जो भी क्वेश्चन पूछा गया है अभी तक मैं इस चैप्टर से, चाहे वो objective हो चाहे वो सब्जेक्टिव हो, इसका प्यारे बच्चों क्वेश्चन बैंक आज होना आज होने वाला है। तो 8 पीएम में आप सभी लोग लाइव आइएगा और इसका क्वेश्चन बैंक कर लीजिएगा, ठीक है। लव you बच्चों, मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और अगर आज की क्लास का पाँच स्टार देना हो तो आप गुरुजी को पाँच में से कितना स्टार देंगे, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, ठीक है बच्चों। मिलते हैं थोड़ी देर बाद। नॉन हिंदी नहीं होगा सर, किसने कहा नहीं होगा? एक सौ परसेंट होगा बच्चों। ऐप पर पेमेंट कैसे कटाएं? तो डायरेक्ट आप ऐप से भी कटा सकते हैं, नहीं तो बच्चों आप इस पर गूगल पे, फ़ोन पे या पेटीएम किसी भी नंबर से आप पेमेंट कर देना, किसी भी नंबर से पेमेंट कर देना। और किसी भी दुकान में जाकर पेमेंट करा सकते हैं, भैया, दीदी, मम्मी, किसी के फ़ोन से करा के ज्वाइन हो जाओ। जितना जल्दी आप ज्वाइन होते हैं उतना जल्दी आप पढ़ाई स्टार्ट करेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। आपका कोई भी क्लास छूटा है, एप्लीकेशन पर क्लास रखा हुआ है, आप एक एक वीडियो को जाकर देख सकते हैं। एप्लीकेशन पर बहुत अच्छे तरीके से वीडियो रखा गया है, बिना ऐड का आप एप्लीकेशन पर वीडियो देख सकते हैं, जहां आपको हर वीडियो के सामने नोट्स भी मिलेगा, हर वीडियो के सामने पैनल पीडीएफ जो हम लिखते हैं यहाँ बोर्ड में, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ मिलेगा। धन्यवाद बच्चों, क्लास बहुत अच्छा लगा। मिलते हैं आठ बजे, बहुत मजा आएगा आठ बजे, याद रखना। Objective क्वेश्चन, सब्जेक्टिव क्वेश्चन होने वाला है, खूब मस्ती आने वाला है। मिलते हैं, लव you बच्चों। सब लोग वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लेना। Disha Online Classes एक ऐसी संस्था है जहां ऑल सब्जेक्ट की तैयारी आपकी होती है और हम कहते नहीं करके दिखाते हैं बच्चों, ठीक है। बाय। और सब लोग परचेज कर लेना, फायदेमंद होगा जी।